2014 में नरेंद्र मोदी ने लावा लश्कर लेकर के ताम झाम के साथ ये कहा था कि भैया, गंगा जी की सफ़ाई तो मोदी जी ही कर सकते हैं। लेकिन 2024 के चुनाव में मुँह से एक शब्द नहीं निकल पा रहा है, ना तो मोदी का, ना भाजपा का, कि नमामि गंगे छह नहीं, दस सालों में भी कहाँ तक पहुँचा। गंगा नदी की सफ़ाई के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना था, उसमें केंद्र सरकार ने एक सौ छियासी प्रोजेक्ट शुरू करने की बात कही थी। 186 प्रोजेक्ट शुरू किए जाएँगे, ये इन्होंने कहा था 2014 में। लेकिन 2023 के अप्रैल तक आंकड़े बताते हैं कि मात्र 105 प्रोजेक्ट ही इसमें शुरू हो पाए, यानी एक सौ छियासी में से मात्र 105 ये शुरू कर पाए, वो भी 10 वर्षों में। उत्तर प्रदेश और बिहार में जो इतना इंडस्ट्रियल वेस्ट गंगा में जाता है, योगी आदित्यनाथ ने यह जरूर कहा था कि 2025 के कुंभ से पहले गंगा पूरी तरह साफ हो जाएगी, लेकिन कहीं होता दिख ही नहीं रहा है क्योंकि आंकड़े हमारे सामने हैं। प्रधानमंत्री मोदी का जो संसदीय क्षेत्र है, जहाँ से वो दो बार जीत चुके हैं, बनारस, वहाँ पे भी गंगा के हाल खस्ता है। कानपुर इत्यादि तो हम जानते ही हैं बहुत खस्ता है, लेकिन बनारस जो उनका संसदीय क्षेत्र है वहाँ भी हालात बहुत खस्ता हैं। अधिकांश जो सैंपल्स के रिजल्ट्स आए हैं पानी के क्वालिटी के, वो तो बिल्कुल ही खराब आया है। और बिल्कुल खराब का मतलब होता है ना पीने लायक, ना इस्तेमाल करने लायक, किसी लायक नहीं। ये गंगा जी की बात हो रही है। मोदी जी माँ गंगा ने बुलाया है और जाने किसको नहलाया है। बिहार में भी हालात अच्छे नहीं हैं। नाले का गंदा पानी गंगा में जा रहा है हर जगह। इसे रोकने के लिए कागज़ पर प्लान तो नीतीश बाबू और उनकी सरकारें बनाती रही हैं, खास करके सुशील मोदी के साथ मिलके और दूसरे को साथ मिल करके, भाजपा वालों के साथ मिलके, लेकिन असल में असली जामा इसको पहन, पहनाया ही नहीं गया। 22 से लेकर के 2023 के दरमियान 1455 मिलियन, मिलियन लीटर सीवेज को, वेस्ट को ट्रीट किया। लेकिन आपको याद रहे कि ये वार्षिक 5000 मिलियन लीटर सीवेज होना चाहिए था, तो उसके तो नज़दीक भी कहीं भी नहीं है और मोदी जी पूरा पैसा खर्च कर चुके हैं। हो सकता है इलेक्टोरल बॉन्ड से ठेकेदारों ने पैसे वापस दे भी दिए हों इनको।
आप देख रहे हैं Desh Live, देश की आवाज।
2024 के चुनाव बस सर पे हैं और 10 साल हो गए हैं श्रीमान नरेंद्र मोदी को भारत के प्रधानमंत्री।
अब बात करना तो ज़रूरी है, और इन दस सालों में या फिर पिछले पाँच सालों में क्या क्या किया और क्या नहीं किया, अब इसका हिसाब तो लेना ही पड़ेगा। देखिए, हो सकता है कि टीवी चैनल्स हिसाब ना मांगे, लेकिन हम भारतवासी नरेंद्र मोदी से हिसाब मांगेंगे कि भैया आपने जो कहानियाँ सुनाई देश को और जो आपने बातें कही, वादे किए, वो कहाँ तक सच हुए या नहीं हुए। आज से मैं एक सीरीज शुरू कर रहा हूँ जो मैं कोशिश करूँगा कि हर रोज एक ऐसे मुद्दे को आपके सामने डिटेल्स के साथ पेश करूँ जो कि नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार ने भारत में पिछले दस वर्षों में या कुछ मुद्दे जो पिछले पाँच वर्ष के होंगे तो पाँच वर्षों में उन्होंने डिलीवर किए या नहीं किए। क्योंकि वादे तो सब करते हैं, निभा पाते हैं कि नहीं, यही बात आकर के अंत में रुकती है। तो आज हिसाब मांगना नरेंद्र मोदी और उनकी सरकार से शुरू किया जाएगा। आज का मुद्दा इस सीरीज का 2024 के चुनाव में नरेंद्र मोदी और उनके सरकार से केंद्र में हिसाब मांगने का सिलसिला शुरू किया जाएगा। और आज का मुद्दा वो है जिसको लेके नरेंद्र मोदी ने 2014 से भारत में खूब वाहवाही लूटने की कोशिश की और यहाँ तक के उन्होंने धार्मिक आस्था को लेकर के हम ये कह सकते हैं कि पता करते हैं कि खिलवाड़ किया या क्या किया। आज का हिस्सा है मां गंगा। जी, भारत में गंगा नदी को मां गंगा भी कहा जाता है और उसके सफाई अभियान को लेके जो ओरिजिनली एक जमाने में स्वर्गीय राजीव गांधी भारत के जब तत्कालीन प्रधानमंत्री थे, उन्होंने शुरू किया था, लेकिन नए वेग से, नई बातों से, नए बातों को लेकर के जो आपके समक्ष पिछले दस सालों में कहानी गढ़ी गई, उस कहानी को आज हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि गंगा की सफाई, जिसके अभियान को नाम दिया गया था नमामि गंगे, नमामि गंगे में क्या कहा गया, क्या हुआ, कितना हुआ, क्या असलियत है और कितना फसाना है। देखिए, क्योंकि अब 2024 के चुनाव हैं, राजनीतिक दल अपनी अपनी बातें करेंगे, तो हम भी लोकतंत्र की बात को समझते हुए सवाल दागना और साथ ही जानकारी देना भी, सिर्फ सवाल दागना हमारा मकसद नहीं है।
देखिए, नमामि गंगे का पूरा रिपोर्ट कार्ड मैं आपके सामने रखने वाला हूँ। पूरा रिपोर्ट कार्ड में जिस तरीके से अलग अलग परफॉर्मेंसेज और बातों को लेकर के कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी ने डिलीवरी की है, मुझे नहीं लगता, क्योंकि जब हम हिसाब देखते हैं नरेंद्र मोदी के उस महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट के जिसको नाम है नमामि गंगे, कि गंगा को साफ किया जाएगा, शुद्ध कर दिया जाएगा और जाने क्या कर दिया जाएगा और गंदगी नहीं रहेगी, ये नमामि गंगे का प्रोजेक्ट जो है ये 2014 में नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री बनते ही किया था। इसका 2014 में लक्ष्य रखा गया था, उद्देश्य रखा गया था कि 2021 में गंगा पूरी तरह साफ कर दी जाएगी। याद होगा आप लोगों को कि छह वर्ष लगेंगे 2014 से लेकर 2021 तक, पांच वर्ष छह वर्ष के अंदर गंगा नदी को पूरी तरह साफ कर दिया जाएगा, शुरुआत से लेकर के अंत तक। यही था नमामि गंगे की उपलब्धि का सफर का डिटेल। अब इसमें सवाल ये उठता है कि मां गंगा को जो मोदी जी सफाई कर पाए या नहीं कर पाए। अब 2024 का जो ये अब लोकसभा का चुनाव है, इसमें नमामि गंगे का कोई बातचीत भी नहीं कर रहा है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। ना नरेंद्र मोदी कर रहे हैं, ना भारतीय जनता पार्टी के नेता, प्रवक्ता या उम्मीदवार, कोई भी नमामि गंगे की बात ही नहीं करता, मुद्दा ही नहीं उठाता। जबकि 2014 में नरेंद्र मोदी ने लावा लश्कर लेकर के ताम झाम के साथ ये कहा था कि भैया गंगा जी की सफाई तो मोदी जी ही कर सकते हैं। लेकिन 2024 के चुनाव में मुंह से एक शब्द नहीं निकल पा रहा है, ना तो मोदी का ना भाजपा का, कि नमामि गंगे छह नहीं दस सालों में भी कहां तक पहुंचा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये समझ लीजिए कि इसको बनाने के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना था, नमामि गंगे का ये मतलब नहीं है कि कोई जा करके झाड़ू लेके वहां पे पोछा लेके गंगा की सफाई करेगा। गंगा नदी की सफाई के लिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करना था, उसमें केंद्र सरकार ने एक सौ छियासी प्रोजेक्ट शुरू करने की बात कही थी। 186 प्रोजेक्ट शुरू किए जाएंगे, ये इन्होंने कहा था 2014 में। लेकिन 2023 के अप्रैल तक आंकड़े बताते हैं कि मात्र 105 प्रोजेक्ट ही इसमें शुरू हो पाए, यानी एक सौ छियासी में से मात्र 105 ये शुरू कर पाए, वो भी 10 वर्षों में। याद रखिएगा, 6 वर्षों में तो पूरी साफ हो जानी थी, लेकिन 10 वर्षों में भी जाके लगभग 55% ही प्रोजेक्ट वो शुरू कर पाए जिससे सफाई होनी थी। ये सीवेज प्लांट की बात हम कर रहे हैं। असल में दिक्कत यह है कि सरकार ने तय किया कि एक सौ छियासी, 186 प्रोजेक्ट लगाए जाएँगे पूरी गंगा नदी में शुरू से लेके अंत तक, जिससे जिससे प्रतिदिन रोज चार हजार नौ सौ पैंसठ, four thousand nine hundred sixty five million litre sewage सफाई होगी। ये क्षमता प्लान की गई थी, लेकिन इस समय 2024 में मात्र 1736 मिलियन सीवेज, मात्र 1736 मिलियन लीटर सीवेज ही हो रहा है, यानी कि आधा भी नहीं हो रहा है, सिर्फ एक चौथाई के आसपास जो है वो वो अचीव कर पाए हैं। स्वाभाविक सी बात है, क्षमता है ही नहीं तो सफाई कहां से होगी। तो पहली बात तो यह है कि एक सौ छियासी प्रोजेक्ट लगाने थे, जिसमें 10 वर्षों में जाके मात्र 105 लग पाए, और जहां लगभग पाँच हजार, फोर नाइन सिक्स फाइव को मैं पाँच हजार गिनता हूं, जहां पाँच हजार मिलियन लीटर सीवेज रोज साफ होना था, उसकी जगह 1736 यानी कि एक चौथाई ही कर पा रहे हैं और तीन चौथाई 75% के आसपास नहीं कर पा रहे हैं। यूपी बिहार ने, क्योंकि ये सरकारी मैं डिटेल्स आपको दे रहा हूं, क्योंकि गंगा नदी उत्तराखंड से निकलती है, उत्तर प्रदेश बिहार होते हुए पश्चिम बंगाल चली जाती है और वहां से समुद्र में विलय हो जाता है। आपको जानकारी मैं दे दूं कि उत्तर प्रदेश और बिहार में ही इस प्रोजेक्ट का बंटाधार हुआ। और याद रखिए कि बीते 10 वर्षों में अधिकांश समय जो है वो उत्तर प्रदेश और बिहार में एनडीए बीजेपी की ही सरकार रही है। राज्यों की बात करें, एक तरफ योगी बाबा 7 साल से हैं और उधर नीतीश बाबू तो खैर जन्मों से ही हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश और बिहार में जो इतना इंडस्ट्रियल वेस्ट गंगा में जाता है, योगी आदित्यनाथ ने यह जरूर कहा था कि 2025 के कुंभ से पहले गंगा पूरी तरह साफ हो जाएगी, लेकिन कहीं होता दिख ही नहीं रहा है क्योंकि आंकड़े हमारे सामने हैं। बहुत मजेदार बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी का जो संसदीय क्षेत्र है, जहां से वो 2 बार जीत चुके हैं, बनारस, वहां पे भी गंगा के हाल खस्ता है। कानपुर इत्यादि तो हम जानते ही हैं बहुत खस्ता है, लेकिन बनारस जो उनका संसदीय क्षेत्र है वहां भी हालात बहुत खस्ता हैं। पिछले साल यानी 2023 के सितंबर में एनजीटी यानी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की रिपोर्ट सामने आई थी, जिस रिपोर्ट में बताया गया कि उत्तर प्रदेश के 31 जगहों से गंगा का सैंपल, 31 जगहों से गंगा का सैंपल लिया गया, जिसमें बनारस, गाजीपुर, सोनभद्र, प्रयागराज, बिजनौर और भी जगह शामिल हैं। रिपोर्ट बताती है कि ज्यादातर जगहों पर गंगा की वाटर क्वालिटी सी और डी श्रेणी में है। ए सबसे अच्छी, बी उससे खराब, सी मतलब खराब और डी मतलब बहुत खराब। तो ज़्यादातर उत्तर प्रदेश में जो सैंपल्स लिए गए उसमें अधिकांश जो सैंपल्स के रिजल्ट्स आए हैं पानी के क्वालिटी के, वो तो बिल्कुल ही खराब आया है। और बिल्कुल खराब का मतलब होता है ना पीने लायक, ना इस्तेमाल करने लायक, किसी लायक नहीं। ये गंगा जी की बात हो रही है। मोदी जी माँ गंगा ने बुलाया है और जाने किसको नहलाया है। इस श्रेणी में नहाने लायक पानी भी गंगा का नहीं गिना जाता। यही मैं आपको कंफर्म कर रहा था। सी और डी में पीना तो दूर रहा, आप नहा भी नहीं सकते उस पानी से, त्वचा पे असर करता है। इतना गंदा पानी दस वर्षों के बाद भी गंगा का नमामि गंगे प्रोजेक्ट, श्रीमान नरेंद्र मोदी के प्रोजेक्ट। बनारस में तो पानी इतना ज्यादा प्रदूषित है कि डी कैटेगरी में आ चुका है, हाथ भी नहीं लगाना चाहिए। ये एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की रिपोर्ट है भारत सरकार में। बिहार में भी हालात अच्छे नहीं हैं। नाले का गंदा पानी गंगा में जा रहा है हर जगह। इसे रोकने के लिए कागज पर प्लान तो नीतीश बाबू और उनकी सरकारें बनाती रही हैं, खास करके सुशील मोदी के साथ मिलके और दूसरे को साथ मिल करके, भाजपा वालों के साथ मिलके, लेकिन असल में असली जामा इसको पहन, पहनाया ही नहीं गया है। आ, बिहार के दीघा और कंकड़बाग, ये पटना के पास की जगह है। दीघा और कंकड़बाग में पिछले दो साल यानी 2022 और 23 में आ, सीवेज प्लांट लगाने की बात हो रही है, लेकिन ज़मीन पर ज़मीन अधिग्रहण ही आ, में दिक्कत आ रही है, तो प्लांट कब लगेगा। अब डेडलाइन 2024 की दी गई है दिसंबर के अंत में, लेकिन बिहार में तो गंदे नाले का पानी गंगा में ही नहीं गिर रहा, लेकिन बिल्कुल गंगा की हालत ही खराब हो रही है। पिछले साल यानी कि 2023 में थोड़ी सी रफ्तार बढ़ाने की मोदी जी ने कोशिश की थी, क्योंकि 2024 चुनाव आ रहे थे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं। परियोजना की सक्सेस 80 परसेंट एस पर निर्भर करती है, लेकिन कहां ये बात करी भी जा सकती है। खैर 2014 से लेकर के 2021 तक, यानी कि आप समझ सकते हैं इतने लंबे अंतराल में सिर्फ 811 million litre sewage waste treat किया जाता रहा था, लेकिन 2022 से लेकर के 2023 के दरमियान 1455 मिलियन लीटर सीवेज को, वेस्ट को ट्रीट किया। लेकिन आपको याद रहे कि ये वार्षिक 5000 मिलियन लीटर सीवेज होना चाहिए था, तो उसके तो नज़दीक भी कहीं भी नहीं है और मोदी जी पूरा पैसा खर्च कर चुके हैं। हो सकता है इलेक्टोरल बॉन्ड से ठेकेदारों ने पैसे वापस दे भी दिए हों इनको। खैर, अब नमामि गंगे के कॉस्टिंग की बात करते हैं। तो जब 2014 में शुरुआत करने की बात हुई थी, प्रोजेक्ट को बीस हजार करोड़ के खर्च का प्रोजेक्ट बताया गया था, लेकिन सरकारी आंकड़े बताते हैं कि इन प्रिंसिपल इन प्रिंसिपल मतलब मूलतः कई प्रोजेक्ट्स को पूरा करने के लिए लगभग चालीस हज़ार करोड़ रुपए अप्रूव भी हो चुके हैं, यानी दुगने से ज़्यादा। लेकिन अब तक का जो खर्च है, राज्यों को अभी तक चौदह हज़ार करोड़ से ज़्यादा फंड रिलीज़ करने के बावजूद, आप जानते हैं, मैंने पहले ही बताया कि नमामि गंगे का कोई ठिकाना नहीं है, नाला बनी हुई है गंगा। अब मैं आप लोगों को अंत में सिर्फ़ ये कहूँगा कि पाँच हज़ार मिलियन लीटर सीवेज रोज ट्रीटमेंट हो जाना चाहिए था, ये 2021 तक में कंप्लीट हो जाना चाहिए था। लेकिन आज 10 सालों के बाद भी नरेंद्र मोदी जी, आपका जो प्रोजेक्ट है गंगा की सफ़ाई का नमामि गंगे, वो एक चौथाई वन फोर्थ ही पूरा हो पाया है। और इसका आप कहते हैं ना कि आने वाले इतने सालों में ये विश्व गुरु बन जाएँगे फलाना, ये कभी हो ही नहीं पाएगा, मान के चलिए। तो भारतवर्ष से मैं सिर्फ़ इतना कहना चाहता हूँ कि मोदी जी का नमामि गंगे प्रोजेक्ट ना सिर्फ़ फेल हुआ, इसमें प्रोजेक्ट के कॉस्टिंग के दुगने पैसे भी खर्च हुए, गंगा एक चौथाई भी साफ़ नहीं हो पाई, और यही अंदाज लगा लीजिए कि मोदी के संसदीय क्षेत्र बनारस में पानी डी कैटेगरी में है गंगा का, यानी कि छूना भी मना है, अगर उसको टेक्निकल तरीके से देखते हैं। पीना नहाना तो बहुत दूर की बात है। तो इस एपिसोड में सिर्फ़ इतना कि नरेंद्र मोदी जी के वादे हवा में होते हैं। दस साल शासन के बाद भी अगर नमामि गंगे, माँ गंगा के ना बेटा बुलाया है और तुमने ये हाल करके रखा है, तो इससे बेहतर है कि मोदी जी आप अपना संन्यास ले लीजिए, क्योंकि आपसे नहीं हो पाएगा। पोल खोल जारी रहेगी, बहुत जल्द दूसरे एपिसोड में मिलेंगे। लेकिन याद रहे, मोदी ने गंगा के नाम पे जो भी वोट कमाए हैं, आप लोग फिर सोचिए कि मोदी ने आप लोगों को बेवकूफ़ बनाया या आप बनने में ही खुश हैं। चॉइस आपकी।
देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएँ।